Hello Dosto, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि passport size photo सेकेंडों में आप कैसे बना सकते हैं दोस्तों। तो इस वीडियो में आज यही जानेंगे दोस्तों। जैसे कि हमें कुछ नहीं करना है, केवल फोटो को क्रॉपिंग करना है। जैसे कि यहाँ से आप ऐसे क्रॉपिंग करके उसके बाद यहाँ से आप इसको क्रॉपिंग कर लेंगे। उसके बाद इसमें या तो आप स्ट्रोक दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। उसके बाद एक बटन से, ये देखिए दोस्तों, एक बटन से आप कैसे, बस एक बटन को क्लिक कीजिए और आपके पास ये पासपोर्ट साइज बन के आ जाएगा दोस्तों। तो वो setting कैसे करेंगे आज के इस वीडियो में जानेंगे। मात्र एक setting दोस्तों, बहुत आसान है setting करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। इस तो इससे पहले हम बता दें कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। अगर आप मोबाइल में वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ से लाल बटन को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि हम जो नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपका नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों। ये घंटी को भी दबा देना है दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपना फ़ोटो Photoshop में ओपन कर लेना होगा दोस्तों। उसके बाद क्या करना होगा, आपको इसको क्रॉपिंग करना होगा दोस्तों। ये क्रॉपिंग टूल्स लेना होगा और यहाँ दोस्तों विड्थ में 1.2 और हाइट में 1.4 दे देना है दोस्तों। उसके बाद रेजुलेशन में 300 दे देना है दोस्तों। तो ये हो गया passport size photo दोस्तों, ये passport size है दोस्तों। उसके बाद यहाँ से क्रॉपिंग इसको काट लेना होगा दोस्तों, यहाँ से इसको ऐसे करके काट लेना होगा। ये देखिए जैसे कि काटने के बाद यहाँ से ये हो गया दोस्तों, ये सही है। उसके बाद इंटर दबाएंगे तो ये कट जाएगा फोटो। उसके बाद क्या करना होगा दोस्तों, इसको कंट्रोल ए करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, कंट्रोल ए। उसके बाद क्या करना होगा, कंट्रोल सी, कंट्रोल सी। इतना कर देने के बाद दोस्तों अब क्या करना होगा, आपको सबसे पहले जाना होगा यहाँ साइड में दिख जाएगा एक्शन। अगर ये ऑप्शन आपके पास नहीं आ रहा है तो यहाँ से विंडो में जाके और यहाँ हिस्ट्री एक्शन पे क्लिक करना होगा दोस्तों। यहाँ एक्शन पे क्लिक कर देना होगा तो ये ऑप्शन आपके पास आ जाएगा दोस्तों। तो इसमें तीन टैब है, तो आपको बीच वाला पे एक्शन पे आना होगा दोस्तों। उसके बाद ये देखिए एक्शन लगाना होगा दोस्तों। उसके बाद आप यहाँ से यहाँ से क्रिएट एक्शन कर लीजिए दोस्तों। यहाँ से न्यू क्रिएट एक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे फंक्शन की में आपको जाना है और यहाँ नॉन है तो यहाँ एक की सिलेक्ट कर लेना होगा दोस्तों। जैसे कि हम F2 को सिलेक्ट करते हैं और रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना होगा दोस्तों। रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना होगा। अब क्या करना होगा, कंट्रोल एन करना होगा। Control N new file open हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से F4 size ले लेना होगा दोस्तों। उसके बाद ओके कर देना होगा। अब इसको, इस कॉपी को जो कॉपी किए हैं इस फोटो को इसमें पेस्ट करना होगा कंट्रोल भी के साथ। कंट्रोल भी के साथ पेस्ट कर देना होगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ से आपको साइज मिला लेना होगा दोस्तों। यहाँ से ऐसे साइज आपको मिला लेना होगा। उसके बाद अल्ट के साथ माउस से लेफ्ट क्लिक करके इसको ड्रैग कर लीजिए, ऐसे ड्रैग कर लेना होगा दोस्तों। ये हो गया, इतना ड्रैग हो गया। उसके बाद तो दोस्तों फिर से अल्ट प्लस माउस का लेफ्ट क्लिक दबा के इसको फिर से एक फोटो को ड्रैग कर लेना होगा दोस्तों। ये हो गया, तीन फोटो हो गया। कंट्रोल ई दबाएंगे लेयर को जोड़ने के लिए, कंट्रोल ई दो बार प्रेस करेंगे तो ये जुड़ जाएगा दोस्तों। फिर अल्ट के साथ लेफ्ट क्लिक दबाएंगे तो ये नीचे आ जाएगा दोस्तों। यहाँ से आप देख सकते हैं जैसे कि इसको सेट कर लेना होगा, एक बार सेट करना होगा। ये देखिए, उसके बाद कंट्रोल ई फिर से और अल्ट के साथ माउस से लेफ्ट क्लिक करके ड्रैग करना होगा दोस्तों। ये देखिए जैसे कि ये ड्रैग हो गया दोस्तों। अब फिर से कंट्रोल ई कर लेना होगा लेयर को जोड़ने के लिए। उसके बाद इसको सेंटर में मिला लीजिए। उसके बाद बस इतना ही करना है और कुछ नहीं करना है दोस्तों। उसके बाद आपको यहाँ से स्टॉप रिकॉर्ड पे क्लिक करना होगा, यहाँ से स्टॉप प्लेइंग रिकॉर्डिंग स्टॉप करना होगा। तो ये देखिए हो गया दोस्तों। अब क्या करना होगा, आप Photoshop को क्लोज कर दीजिए। क्लोज कर दिए, उसके बाद फिर से ओपन करते हैं इसको। ओपन करने के बाद दोस्तों इसमें आप जो फोटो खोलना चाहते हैं वो आप खोल सकते हैं। जैसे कि हम ये वाला एक फ़ोटो कोई दूसरा ले लेते हैं, जैसे कि ये वाला हम फ़ोटो ले लेते हैं, इसको Photoshop में ओपन करते हैं। ये वाला ओपन कर लिए। उसके बाद यहाँ से आपको क्रॉप में जाना होगा, यहाँ से क्रॉप टूल ले लेना होगा। उसके बाद इसको क्रॉप करना होगा, इसके बाद इंटर करना होगा और अब कुछ नहीं करना होगा। कंट्रोल ए और कंट्रोल सी। उसके बाद जो आप वहाँ की दिए हैं एफ टू, तो एफ टू दबाते ही आपके सामने ये बन जाएगा दोस्तों। इसमें और एक काम कर दीजिए, जैसे कि आप इसको क्रॉप किए उसी प्रकार इसको क्रॉप करने के बाद इमेज में जाना होगा। उसके बाद स्ट्रोक दे देंगे दोस्तों। यहाँ से आप साइज ले सकते हैं जितना आप ले सकते हैं। उसके बाद ओके कर दीजिए। उसके बाद कंट्रोल सी कर लीजिए। उसके बाद एफ टू जो आप फंक्शन की में दिए हैं वो आपको दबाना होगा दोस्तों। उस दबाते ही ये देखिए दोस्तों, तो ये आपके पास passport size photo बन के तैयार होगा दोस्तों। तो ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए दोस्तों, और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। और ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों, और वीडियो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।